नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित गुप्ता स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम करने वाले हैं NIOS class 12 का home science का TMA, जो कि सेशन 2022-23 के लिए है, यानी जिन भी स्टूडेंट का एग्जाम अप्रैल 2023 में या अक्टूबर 2023 में होने वाला है उनके लिए ये TMA है। और हिंदी मीडियम में है, इंग्लिश मीडियम में मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। अगर आपका इंग्लिश मीडियम में है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जाके वहाँ से आप उसकी वीडियो भी देख सकते हैं। मैंने लगभग लगभग ज़्यादातर सब्जेक्ट के इंग्लिश मीडियम में अपलोड कर दिए हैं, हिंदी मीडियम में भी काफ़ी सब्जेक्ट के अपलोड हो चुके हैं। प्लेलिस्ट का मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहाँ से जाके आप देख सकते हो। और, और भी सब्जेक्ट्स की वीडियोस आने वाली है। अगर कोई भी डाउट हो आप हमसे Whatsapp पर या कमेंट करके कोई भी डाउट अपने क्लियर कर सकते हैं। आप अगर हमारा Whatsapp ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हो तो Whatsapp ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इस TMA का PDF का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इकलौता हमारी, हमारा ही एक ऐसा चैनल है यूट्यूब पर जहाँ पे आपको सारी चीज़ें बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है, यानी ना आपको असाइनमेंट के लिए पे करना होता है ना प्रैक्टिकल फाइल के लिए। कोई भी डाउट हो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सब कुछ अवेलेबल होता है। नोट्स वगैरह भी अगर अवेलेबल होते हैं तो हम उसको भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल करवाते हैं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। तो सबसे पहले आता है क्वेश्चन नंबर 1, जो कि 2 मार्क्स का है और हमारा TMA जो होता है वो भी 20 मार्क्स का होता है और देना बहुत ज़्यादा सब ज़रूरी होता है क्योंकि इस, ये हमें पास करवाने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहते हैं। तो देखो क्वेश्चन नंबर 1, निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर लगभग 40 से 60 शब्दों में दीजिए। बी पार्ट इसका हमने कर रखा है, परिवार में रहने वाले अपने अनुभवों के आधार पर परिवार के किन्हीं 4 कार्यों की सूची बनाइए जिनसे आपको जीवन में लाभ हुआ है हो। ठीक है, तो यहाँ पे आपको पूरे के पूरे 4 पॉइंट्स देखने को मिल जाएंगे जो बुक्स में से निकाले हैं मैंने, शॉर्ट पॉइंट्स निकाले हैं। आप स्क्रीनशॉट मारना चाहते हैं स्क्रीनशॉट मार सकते हो। मैं धीरे-धीरे स्क्रॉल करूंगा ताकि आप स्क्रीनशॉट आराम से मार सकें। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 2 पर निम्नलिखित में से किसी एक प्रश्न का उत्तर लगभग 40 से 60 शब्दों में दीजिए। 40 से 60 शब्दों में इसका भी आंसर हमें देना है। अ, तो इसका मैंने ए पार्ट कर रखा है, इसका मैंने ए पार्ट कर रखा है। 0 से 5 वर्ष के बच्चों की वृद्धि एवं विकास के लिए किन्हीं 4 सिद्धांतों की सूची बनाइए। तो यहाँ पे आपको ये देखने को मिल जाएंगे, इनके भी स्क्रीनशॉट मार सकते हैं आप। मैं इसको भी धीरे-धीरे स्क्रॉल करूँगा। तो 3 पॉइंट अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहे होंगे और ये चौथा पॉइंट आपको आ गया होगा, दिख रहा होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 3 पर। क्वेश्चन नंबर 3, निम्नलिखित में से किसी एक प्रश्न का उत्तर लगभग 40 से 60 शब्दों में दीजिए। ये भी हमारा 2 मार्क्स का क्वेश्चन है, तो देख लेते हैं इसको भी, इसमें क्या बोला हुआ है। तो इसका हमने बी पार्ट कर रखा है।
तो बी पार्ट में बोला हुआ है, सुई धागे से बनी पेंटिंग को कढ़ाई माना जाता है, विस्तृत व्याख्या कीजिए। तो यहाँ से यहाँ तक पूरा एक्सप्लेन कर रखा है, आपको एज it is उतार लेना जैसे इसमें लिखा हुआ है, कोई भी चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर पर, जो कि चार मार्क्स का क्वेश्चन होता है। निम्नलिखित में से किसी एक प्रश्न का उत्तर लगभग सौ से डेढ़ सौ शब्दों में दीजिए। इसका बी पार्ट हमने कर रखा है, समय प्रबंधन की को परिभाषित कीजिए, अपने जीवन अपने लिए एक दिन की समय योजना बनाइए, सिद्ध कीजिए कि यह योजना ऊर्जा संरक्षण में कैसे आपकी मदद करेगा। ठीक है, तो यहाँ से आप पूरा का पूरा पहले तो एज it is उतार लेंगे, यहाँ से यहाँ तक समय प्रबंधन बताया गया है। उसके बाद एक टेबल सा बना रखा है, अगर आप इसको अपने अकॉर्डिंग लिखना चाहते हो तो अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हो, अगर same to same as as it is लिखना चाहते हो तो एज it is भी लिख सकते हो। यहाँ पे अभी आधा दिख रहा होगा आपको, आधा जो है यहाँ पर है, स्क्रीनशॉट मार सकते हो आप। मैं एकदम आराम आराम से स्क्रॉल कर रहा हूँ ताकि स्क्रीनशॉट भी मार सको आप। इसके बाद नेक्स्ट आ जाता है हमारा समय प्रबंधन के लाभों में अधिक स्पष्टता, अधिक समता और अधिक आत्मविश्वासता सॉरी आत्मविश्वास शामिल है। जब आप अपने समय में के सर्वोत्तम उपयोग के बारे में स्पष्ट होते हैं तो आप अधिक केंद्रित और उत्पादक बन जाते हैं। अच्छा समय प्रबंधन आपको बड़े लक्ष्य हासिल करने में मदद करता है, टाल मटोल कम करता है और उत्पादकता बढ़ाता है। ठीक है, तो यहाँ तक हमारा हो जाता है। उसके बाद आ जाता है हमारा फिफ्थ क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसी एक प्रश्न का उत्तर लगभग सौ से डेढ़ सौ शब्दों में दीजिए। इसका बी पार्ट हमने कर रखा है, तो मैं धीरे धीरे स्क्रॉल करूंगा, आप पूरा देख लेना और स्क्रीनशॉट मारना चाहते हो तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, क्योंकि PDF जो है telegram channel पे हमारा अपलोड होता है। कुछ बच्चे हैं telegram channel नहीं चलाते हैं, तो आप यहाँ से PDF का स्क्रीनशॉट, जो वीडियो चल रही है उसका स्क्रीनशॉट मार के आप देख के लिख सकते हैं, बिल्कुल एज it is, कुछ चेंजेस नहीं करने आपने। तो इस तरीके से आप ये सारे आंसर कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, ये वाला जो अभी हमने क्वेश्चन करा ये भी था हमारा छः मार्क्स चार मार्क्स का। अब जो क्वेश्चन है ये वाला जो चार मार्क्स का था, पांचवा और चौथा जो होता है हमारा पाँच चार चार मार्क्स का होता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स जो होता है ना, सबसे ज़्यादा मार्क्स का यही होता है हमारा, टोटल छः मार्क्स का ये क्वेश्चन होता है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। ठीक है, तो इसका हमने ए पार्ट कर रखा है। आपने आहार में पोषक तत्वों के महत्व के बारे में पढ़ा है, इसलिए निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पोषक तत्व क्या है? स्कूल जाने वाले बच्चों के लिए कौन कौन से पोषक तत्व आवश्यक है? स्कूल जाने वाले बच्चों के लिए नाश्ते की रेसिपी लिखिए और उसे पकाने की विधि का विवरण लिखें। साथ ही यह भी लिखें कि पोषक तत्वों के संरक्षण में आपको द्वारा आपके द्वारा चुनी गई खाना पकाने की विधि किस प्रकार फायदेमंद है। तो यहाँ पे पूरा का पूरा अच्छे से एक्सप्लेन करा हुआ है, जैसे जैसे लिखा हुआ है बिल्कुल वैसे वैसे आपको उतार लेना है। मैं धीरे धीरे बिल्कुल स्लोली स्लोली स्क्रॉल कर रहा हूँ ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो स्क्रीनशॉट मारने में। तो वीडियो को लाइक कर देना, हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और हमें अच्छा भी लगता है जब हमारी वीडियो कोई लाइक करता है तो।
जैसे जैसे लिखा हुआ है बिल्कुल वैसे वैसे आपको उतार लेना है, कोई चेंजेस नहीं करने हैं। इसके बाद इसका एक और पार्ट है, इसमें क्वेश्चन नंबर टू में दो पार्ट है, जिसमें से एक यहाँ पे। अब एक चीज़ और बता दूँ, यहाँ पे यहाँ पे जहाँ पे फुल स्टॉप लगा होगा ना वहाँ पे पूर्ण विराम है, मतलब कि ऐसे वाला साइन है जो जैसे यहाँ पे बना हुआ है ना, ये वाला साइन आएगा यहाँ पे जहाँ जहाँ फुल स्टॉप लग गए हैं। जैसे यहाँ पे एक लग गया है, यहाँ पे भी ऐसे ही डंडा खींचना, अपने पूर्ण विराम कहते हैं इसे हिंदी में, ठीक है। तो इसके जो है आप यहाँ पे उबालना को हेडिंग लिख सकते हो, स्ट्यू करना, भोजन पकाने की विधियाँ लिखी हुई हैं यहाँ पे, इस तरीके से आप लिख सकते हो। इसके बाद सेकंड पार्ट जो था इसमें इसने बोला आप ताज़े फलों की और सब्जियों का भंडारण कैसे करेंगे जिससे पोषक तत्वों की मात्रा कम से कम नष्ट हो। तो यहाँ पे अच्छे तरीके से लिखा हुआ है, इसको ध्यान से लिखना है, बिल्कुल किसी भी तरीके की मिस्टेक आपको नहीं करनी है। और इसी के साथ जो है आपके सारे आंसर समझ ख़त्म होते हैं। आई होप आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आया होगा, वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। Thanks for watching us, have a nice day, stay tuned with Educenter Delhi.